क्या मरने के बाद एक मा अपने बच्चे को जनम दे सकती है अब आप लोग कहेंगे कि इसा सवाल है ऐसा थोड़ी possible है लेकिन ये possible है एक pregnant महिला मरने के बाद भी अपने पेट में पल रहे बच्चे को successfully जनम दे सकती है पर सवाल ये है कि ये होता कैसे है तो doctors and scientists के पीछे ये देते हैं कि अगर किसी महिला की मोत उसकी pregnancy के दोरान या फिर delivery के दोरान हो जाती है और अगर बच्चा मैचोड है तो मरने के बाद बोडी में बनने वाली gases इतना जादा pressure पैदा करती है कि बच्चा शरीर से बाहर निकल जाता है गाईस इसी को ही coffin birth खा जाता है अब हमारे लिए ये किसी चमतकार से कम नहीं है क्या आप इसके पहले तब coffin birth के बारे में जानते थे comment section में जरूर लिखेगा king of pop के नाम से मशूर Michael Jackson के dance और उनके songs के दिवाने पूरी दुनिया में थे लेकिन Michael Jackson की एक और चीज थी जो कि उनके fans के बीच में काफी मशूर थी और वो थी उनके काले घने बाल लेकिन उनकी मोत के 10 साल बाद आई उनकी autopsy report में जो खुलासा हुआ वो आप लोगों को चो का देगा उनकी autopsy report में ये खुलासा हुआ है कि Michael Jackson के सिर पे एक भी बाल नहीं था वो जब भी public appearance और performance के लिए जाते थे तो वो सिर पे विग पहन कर जाते थे गाईज ये चका चोन भरी दुनिया अंदर से कितनी काली और घहरी है ये कोई नहीं जानता क्या इसके पहले तक Michael Jackson का ये राज आप जानते थे comment section में जरूर लिखेगा अभी हाली में जब हैदराबाद में भयंकर बारिश हो रही थी तो वहाँ पर IT सेक्टर में काम करने वाले Robin Mukesh को चाय की तलब हुई क्योंकि उनका office शुरू होने वाला था इसलिए अपनी चाय की तलब को मिटाने के लिए उन्होंने जोमेटो पर चाय और कर दी लेकिन उसके बाद जो हुआ वो हैरान कर देने वाला था गाईज इतनी बारिश में महज 15 मिनिट के अंदर मोहमद अकील नाम का एक delivery boy चाय लेकर पहुँच गया जब Robin ने अकिल को देखा तो वो पूरी तरह से भीगा हुआ थ इतनी महनत देखके Robin ने अकिल के लिए fund raise करना शुरू किया और देखते ही देखते 43,000 रुपया एकठा हो गया जिस में से 30,000 रुपया एक अमेरीकी महिला ने डोनियेट किया था गाईज अब इतनी महनत अगर कोई करेगा तो यह इनाम तो बनता ही है हमें भी इन delivery boys की हमे पर क्या ये वीडियो सच है अब इसी का पता लगाने के लिए स्थानिय पुलिस ने जब जाच परताल शुरू की तो मामला गरबढाते देख वहां के एक शक्स ने सरेंडर कर दिया और कहा कि उसने ये वीडियो एक एप से डाउन डोड किया था और फिर उसके बाद अपन आज देके उसे एडिट किया लोगों के साथ शेर किया और जूटी कहानी भी बनाई उसके बाद ही पुलिस ने उसे पकड़ा उसकी काउंसलिंग की और अगली बार ऐसा करने पर कारेवाई करने की चेतावनी भी दी अगर आप भी ऐसा कोई फेक वीडियो बनाने का सोच र लेकिन 18 अक्टूबर 2006 को माइक्रोसोफ ने गूगल को लगबख बरबाद ही कर दिया था जब उसने गूगल सर्च एंजन को बाइट डिफोल्ट से हटा कर अपने सर्च एंजन बीन को यूज करना शुरू कर दिया था तब गूगल को 300 मिलियन यूजस का नुकसान हुआ थ तो शायद आज गूगल का अस्तित्व खत्रे में पड़ जाता क्यूंकि तब सुन्दर पिचे की अगवाई में गूगल ने अपना वेब ब्राउजर क्रोम 2008 में लॉंच किया था जो कि आज दुनिया का नंबर वन वेब ब्राउजर है गाइस क्या आपको पते है कि हमारे समय का अलबर्ट आइंस्टाइन या फिर आईजेक न्यूटन किसे का जाता है चलिए हम आपको बताता हूँ वो है एक 9 साल का बच्चा जिसका नाम है सुबरेनो आईजेक बारी जब ये बच्चा सिर्फ 6 महीने का था तब इसने बोलना शुरू कर दिया था जब ये 2 साल का था तब ये physics, chemistry और mathematics की problem solve किया करता था और आज जब ये सिर्फ 9 साल का है तब ये दुनिया का सबसे youngest professor है जो कि दुनिया की बहुत से universities में physics के lecture लिया करता है इसने खुदनेक ब पिर आज़ ओं